DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees online admission open visit DPS Ajmer dot in.
जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV India. आज बात गूगल मैप के नए फीचर की करते हैं। कोरोना महामारी के दौरान गूगल लगातार नए फीचर्स व सुविधाएं पेश कर रहा है। वहीं अब गूगल ने सर्च असिस्टेंट और मैप्स पर एक नया फीचर ऐड किया है और इस फीचर से अब गूगल कोविड-19 के सेंटर्स ढूंढने में मदद करेगा। यह फीचर लोगों को उनके नज़दीकी कोरोना जांच केंद्र की जानकारी देगा, जो कि बेहद ज़रूरी है, क्योंकि कोरोना के लक्षण नज़र आने पर लोगों में सबसे बड़ी चिंता का विषय यही होता है कि वह कहाँ टेस्ट कराएं। ऐसे में गूगल की यह पहल लोगों के लिए काफ़ी मददगार साबित होगी। आपको बता दें कि यह एंड्रॉयड और आईओएस दोनों प्लेटफॉर्म के लिए उपलब्ध होगा। इस नए फीचर की जानकारी गूगल ने ट्विटर पर एक पोस्ट शेयर करते हुए दी। साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि वह आईसीएमआर दिल्ली और माईगोव इंडिया के साथ मिलकर काम कर रही है। अब गूगल मैप्स, गूगल असिस्टेंट और सर्च पर कोरोना टेस्टिंग केंद्र की सभी जानकारियां मिल सकेगी। यह फीचर हिंदी और अंग्रेजी समेत कुल 7 भारतीय भाषाओं में उपलब्ध होगा। इनमें बांग्ला, तेलुगु, तमिल, कन्नड़, मलयालम, मराठी और गुजरात गुजराती शामिल है। ट्विटर पर जानकारी दी गई है कि कोरोना की टेस्टिंग के लिए जाने से पहले सरकार द्वारा जारी किए गए हेल्पलाइन नंबर 1075 पर कॉल करें और डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन प्राप्त करें। वर्तमान में गूगल ने देश के 300 से अधिक शहरों में 700 से अधिक कोविड-19 जांच केंद्रों की जानकारी अपने सर्च असिस्टेंट और मैप पर जोड़ी है।